बढ़ते आगे जयपुर से बड़ी खबर मिल रही है। विरोध के नाम पर यह क्या हो रहा है जलदाय विभाग में? ठेकेदारों के साथ अधिकारियों का विरोध गठबंधन देखने को मिल रहा है। जल परिवहन ठेकेदार संघ को किया है अपने पक्ष में लामबंद। जयपुर में टैंकर से सप्लाई बंद करने की चेतावनी दी, जबकि ठेकेदारों का R W S S C से कोई लेना देना ही नहीं है। इसके बावजूद अधिकारियों कर्मचारियों के दबाव में बयान दिया गया। दरअसल पेयजल व्यवस्था ठप करके दबाव बनाने का प्लान है। जल परिवहन ठेकेदार संघ के बयान से आज हो गया साफ। जलदाय विभाग में टैंकर ठेकेदार व अधिकारियों का गठबंधन है। टैंकर चालकों द्वारा सरकारी पानी को कई जगह बेचा जाता है। और चलिए एसोसिएट एडिटर नरेश शर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नरेश जी, बेहद अहम खबर है और सवाल उठता है कि क्या हो रहा है इस विभाग में, जलदाय विभाग में किस तरह से ठेकेदार और अधिकारियों का गठबंधन है ये, और ये कब से चल रहा है, कितना नुकसान आमजन को इससे?
बिल्कुल, देखिए श्वेता, जलदाय विभाग में जो R W S S C है उसको पावरफुल करने का विरोध यहाँ के कर्मचारी और इंजीनियर कर रहे हैं। तो उनका जो विरोध है पिछले दिनों से चल रहा है और उनका आरोप है कि निजीकरण किया जा रहा है। तो यहाँ तक तो उनका जो विरोध था वो अपनी जगह ठीक हो सकता है कि कर्मचारी अपनी बात कहे, जो चाहे सामान्य कर्मचारी है चाहे इंजीनियर है, लेकिन इस विरोध में जो ठेकेदार अगर शामिल हो जाते हैं और ठेकेदार वो जो खासकर राजधानी जयपुर में टैंकर से पानी सप्लाई करते हैं, वो अगर शामिल होते हैं तो सवाल खड़ा हो जाता है, क्योंकि कर्मचारियों की लड़ाई है, कर्मचारियों की मांग है, कर्मचारियों का आंदोलन है, उसमें टैंकर से पानी सप्लाई करने वाले जो ठेकेदार है उनकी भूमिका कैसे हो सकती है।
हम्म हम्म हम्म
तो ठेकेदार संघ ने आज जो कर्मचारी है उनके समर्थन में एक पत्र जारी किया है और कल से जयपुर में टैंकर से पानी सप्लाई बंद करने की चेतावनी दी है। तो चूंकि ठेकेदार जो होते हैं वो तो चाहे कॉरपोरेशन हो या विभाग हो, उनमें जब काम मिलता है तो उनका काम करते हैं, उनको कर्मचारियों या जो अधिकारियों का आंदोलन है उससे कोई लेना देना नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जिस तरह से इन कर्मचारियों और अधिकारियों की जो संघर्ष समिति है उनके समर्थन में ठेकेदार संघ आया है, इससे साफ है कि कहीं न कहीं इनके दबाव में ठेकेदार संघ ने ये काम किया है और ये चेतावनी दी है।
हम्म
और जयपुर में जो पेयजल सप्लाई ठप करने की जो कह सकते हैं कि एक प्लानिंग यहाँ पे की जा रही है। तो बड़ा सवाल यही उठता है कि लगातार जो हम पहले भी बात कर रहे थे कि जयपुर में टैंकर्स से के जो सप्लायर है, जो पानी सप्लाई करते हैं, उनका और अधिकारियों का गठबंधन है, जिसके कारण से लगातार शिकायतें आ रही थी कि सरकारी पानी भी बेचा जाता है। कुछ दिनों पहले कुछ एफ I R भी दर्ज कराई गई थी और ऐसे में पानी की व्यवस्था को ठप करने की चेतावनी देना, ये कह सकते हैं कि ये बड़ा बड़ी एक तरह से धमकी दी गई है।
हम्म
तो इसके पीछे कहीं ना कहीं जो कर्मचारी और जो अफसर है, जो इन ठेके ठेकेदारों को कह सकते हैं, इन पे छत्र छाया एक तरह से, उन उनकी दबाव के कारण से ऐसा फैसला किया होगा। क्योंकि सरकारी कर्मचारियों का आंदोलन है वो अपनी जगह है, या जो इंजीनियर है वो अपनी डी पी सी की मांग कर रहे हैं, या R W S S C को जो पावरफुल करने का विरोध कर रहे हैं, वो अपनी मांग अपनी जगह है।
हम्म हम्म
लेकिन अगर कोई निजी व्यक्ति, ठेकेदार निजी व्यक्ति होता है, कोई सरकारी कर्मचारी नहीं होता, वो अगर आंदोलन में खड़ा होता है, इससे सीधा सीधा यह संदेश जाता है कि इनके दबाव में इन ठेकेदारों ने ऐसा किया होगा।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे में अब लगता है कि जो आंदोलन जो एक R W S S C के विरोध के लिए खड़ा किया जा रहा था, उसकी एक दिशा अलग हो रही है और जो मांग उचित तरीके से उठाई जानी चाहिए थी उसकी बजाय जो प्रदेश में पेयजल सप्लाई की जो व्यवस्था है उसको बंद करने की बात यहाँ पे की जा रही है।
हम्म
और जहां तक हमें जानकारी मिली है कि एक संघर्ष समिति बनी है, लेकिन एक कर्मचारी संघ ने इस संघर्ष समिति से अपने आप को अलग कर दिया है और वो सरकार से वार्ता भी उनकी जल्दी हो सकती है और वो अपने आंदोलन की अपनी रूपरेखा अलग बना रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
तो ऐसे में चूंकि पहले जो है R W S S C को पावरफुल किए जाने का विरोध किया जा रहा था, लेकिन उसके साथ साथ अब जो एक जोड़ मांग उठ के आई है वो आई है इंजीनियरों की डी पी सी। तो ऐसा लगता है कि ये R W S S C का जो मुख्य मुद्दा है वो कहीं गौण होता नजर आएगा और जो डी पी सी की जो मांग है वो जो प्रमुख मुद्दा बन सकता है।
हम्म
तो ऐसे में इस जो आंदोलन की जो बात की जा रही है उसकी एक अलग दिशा होती नजर आ रही है, क्योंकि ठेकेदारों का इस आंदोलन में शामिल होने की बात कहना अपने आप में सवाल खड़ा करता है।
जी हम्म हम्म जी हम्म हम्म बिल्कुल, इसलिए सवाल उठ भी रहे हैं। बहुत शुक्रिया नरेश जी आपका इस पूरी बातचीत के लिए।